स्वागत है आप सभी के शूडूप चैनल टेक्निकल बाटी पे आज की इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ कि अगर आपका लाइसेंस एकस्पायर हो गया है या फिर एकस्पायर होने वाला है तो किस तरीके से आप अपने लाइसेंस को रेनोल कर सकते हैं उसकी पूर मैं परष़ा है जिए जेँ विदियो दो चीक चारट करते हैं कि किसी वी सर्च इंगन में सर्च कर देते हैं परएवेन हों पर एवहन से हुमपर वालाइज ब कलिक करता है इस फिश सेलेक्ट कर लीजेगा किस यस्ते आप लासेंस रेनोल करना चाहते हो श्यक्रेट इसके पर क्लिक कर दीजे अब यहां पर apply for dl रेन वाल यहां पर आप क्लिक कर सकते हो यह दूसरा तरीक आई है कि driving license पर क्लिक करके services on dl पर क्लिक कर सकते है इस पेज पर नीचे की तरफ आओ के continue कर आपको क्लिक करना है उसके वाद यहां पर driving license इस नंबर डालना है यहां पर date of birth डालनी है यह capture है यहां पर डालके box पर क्लिक कर देना है और deal details पर क्लिक करना है अब इस तरीके से license की detail open ओके आ जाएगी यहां पर नाम फादर नाम date of birth address आपको दिख जाएगा right side में आपको photo sign दिख जाएगे इस page पर नीचे की तरफ आपको आ जाना है इस select पर क्लिक करोगे yes पर क्लिक कर दीजे अगर आपकी इन में से कोई सी category है वो आप select कर लिजेगा otherwise general इसको रहने दीजेगा आप आप सेलेक्ट कर लिजेगा किस आप आपका एडर्स है उसके according जो आप आप सेलेक्ट कर लिजेगा अब प्रोसिट पर क्लिक कर दीजे अब इस तरीगे से पेज ओपन हों के आ जाता है यहां पर mobile नमबर डल लिजेगा इमिल आइडे आप डालना चाहतो रैट सेटम बॉक्स आपको दिख जाएगा उसमें आपको डाल सकते हो अगर इमिल आइडे नहीं डालना चाहतो बिलेंक इसको छोड़ दीजेगा लेकिन मोबाल नमबर यहां पर डालके पीज पर नीचे के तरफ आओगे यहां पे ब्लड केडिगरी ऐसा है रहने देते हैं और अगर आपके में कंप्रम या कंटीनू को आ रहा है तो उसपे क्लिक कीजिए अब हमारे में अड्रस का भी आ रहा है तो जैसा यहां पर एड्रस है उसी के अपोडिंग राइट सेड में हम सेलेक्ट कर लेंगे अगर एड्रस भी आप आपको क्लिक कर देना है अब ऑथंटिकेशन के लिए आ जाते हैं तो YouTube आपको क्लिक कर देना है अब आपके mobile पे एक OTP चला जाएगा, OTP यहाँ पे डालिएगा, उसका authenticate विसारती पे क्लिक कर दीजेगा, अब इस तरही से page आपके सामने open हो के आजाएगा, अब यहाँ पे renewal of DL वाला जो box है, इस पे क्लिक कर दीजेगा, यहाँ पे आपको renewal of DL भी दिख सकता है, या revalid of expired license भी दिख सकता है, तो क्लिक यहाँ पे हम कर दें है, अब प्रॉस्यूर पे क्लिक कर देते हैं, अब इस तरीगे से page आ जाता है, self declaration form 1 पे क्लिक कर देते हैं, जैसे क्लिक करेंगे, इस तरीगे से आ जाएगा, किस तरीगे से fill करना है, वो मैं आपको बता देता हूँ, ब बात करते हैं, बी पॉइंट की, अगर आपको दोनों आखों से special दिकाई देता है, तो यहाँ पे क्लिक करें, अगर आपके hand या foot lost हो गए है, या हाथ या पैर की जो muscular है, उसमें कोई defect है, या फिर हाथ या पैर की जो muscular power है, उसमें control करने में कोई दिक्कत है, तो यहाँ पे हैंने लगा रखके हो, सुनने में अगर दिक्कत है, जिस पे क्लिक कीजाए, अगर ऐसी कोई भी दिक्कत आपको नहीं है, तो नो पे क्लिक कीजेगा, बॉक्स पे क्लिक कर दीजेगा, सम्मिट पे क्लिक कर दीजेगा, ओके पे क्लिक करें, उसके बाद ओके पे क्लिक कर दी है इस तरीकेसे क्लिक कर देते हैं यह जो capture है इसको यहाँ पर डालते है जैसा यहाँ पर 粉लमी और उसके अब इस तरीके से ओपनों के आ जाता है यहाँ पर आपको दिख जाएगा इसको कहीं पर नोट कर लीजिएगा क्योंकि जब भी आप प्रोसेस कंप्लीट करोगे या इस्टेटस देखोगे तो इस आपको जर्ट पड़ेगी वाकि यहाँ पर डॉक्मेंट आपको दिख जाए तो print form 1-a p click कर लेए medical certificate का format आप निकाल सकते हैं आगे के process को complete करने के लिए next पर click करोगे यह जो capture है इसको यहाँ पर डालते है submit क्लिक कर देते हैं अब इस तरीके से page open होके आ जाता है हमारे में note और इस तरीके से point mention होके आ रखके हैं तो इस case में process complete करने के बाद जोभी step है वो complete करने के बाद RTO office हमको जाना होगा document verification के लिए अगर आपके में इस तरीके से नहीं आ रहा है note और इस तरीके से point mention होके नहीं आ रखे एक ही line में status आ रहा है this is faceless, contactless application, no need to visit RTO या MLO office तो उस case में घर बैठे ही आपका सारा process complete हो जाएगा आपके right side में आऊगे media certificate format निकालना चाहते हैं आप प्रिंट form and MP किलिक करगे certificate का format आप निकाल सकते हो आपके area में जो डॉक्टर उनसे इसको भरवा लिजेगा चाहिन उनके करा लिजेगा उनकी महर लगवा लिजेगा और उसके जो महर है उसमें registration number होना चाहिए अगर medical certificate की detailed information आप चाहते हैं तो उसे related ओलेड वीडियो में चैनल पर अप्लोड कर रखिए है आप सर्च कर सकते हो driving license medical certificate वीडियो आपको वहां पर दिख जाएगी आपके इस page भी नीचे की तरफ आते हैं अब यह step हमको complete करने document upload करने आप photo signature upload करने payment करने और उसके पाद appointment करना है आपके case में इन step में से कम या जादा हो सकते है document upload करने के लिए प्रोशीड पर क्लिक करते हैं अब ok पर क्लिक करते हैं यहाँ पर document select कर लेंगे जिसको हम upload करना चाहते हैं हमारे case में तीन document हमको upload करने इन में से कोई सा भी एक payment up select कर लीजेगा upload करने के लिए तो पहले से में पर फॐर रखो कर ना चाहते हो तो क्लिक या में पर कर देता हूं उसकभाए principle करते हैं यहाँ मैं आधार अप्लोड करना चाहता हूं अब यहां पर गौवर्मेंट ऑप इंडिया द्वारा इस हुआ आधार तो जीओ आई हमने आप सोट में डाल दिया इसू डेट यहां पर डाल दीजिए कॉंटेक्ट नबर मोबेल नमबर आप अपने डाल सकते हो यहां पर अपर सेलेक्ट कर लिजिए जया साथ Keeping और निकाल दीजिए खाड़ शेकर लिजिए और इसमें अपने साइन की नीचे डाल दीजिए कि यहां पर क्लिक कर लोगे और अप्लोड कर दिजिए लिए उसके बाद तिन ऊप्चन दिखींग गैंगे शूंप मैं टॉकमेट अप्लोड किया हैा गलत डॉकमेट आपसे अगर अगर color document upload हो गया तो cross पर क्लिक करके दुबारा अप्लोड आप कर लिजे सही document अगर आपने upload किया है तो confirm पर किलिक करे इसी तरीके से license upload कर लेंगे और medical certificate भी इसी तरीके से upload कर लेंगे अब इस तरीके सा आजाता है और documents are uploaded successfully it is mostly, आगे के step को complete करने के लिए next पी किलिक करते हैं, यह capture ऐसंदमिट पे कफ्रेक्यक कर देते है, अब इस पीई पे नीचे तरप आ जाते हैं, प्रोड हो सिगनेचर अपलोड करने एक किलिक करते हैं, यहां पर फोटो सेलेक्ट कर लेते हैं, यहां पर सिगनेचर सेलेक्ट कर लेते हैं, ध्यान आपको यह रखना होगा, जो भी फोटो सिगनेचर आप अपलोड कर रहे हो, उसका साइज 20KB से कम होना चाहिए, और अपलोड एंड वीव फाइल्स पर क्लिक करोगे, अब सेव फो इपलीगेशन आपको निकाल नहीं ते यहां पर किलिक करके, निकाल सकते हो आप, एपलीगेशन स्वोर्म पर किलिक करके, वागे के Step को कमप्लीट करने के लिए, owners campaign निची कतरह पा जाते हैं, प्यमेंट करने लिए प्रोसियड लिए प्रहूर्स हिक पर किलिक करते हैं, पर किलिक कर देते हैं जा अब इस तरीगे सा जा जाता है इस टेट बेंक एक पिलिक करें अफ जान पर करता हूं अब करता हूं यहांपे काड के डिटेल डालें निकालने के लिए आपको बता देता हूं अपोइन्मेंट के इस तरीके से बुक कर सकते हो आट्यों पर जाने के लिए अपोइन्मेंट बुक करने के दो तरीके है एक तरीका तो यह है कि अपोइन्मेंट पे किलिक करके दिया सर्विसी स्लोड बुकिंग पे किलिक करोगे अप्लिकेस नमबर डालोगे डेट अप बर्ड डालोगे यह कैपचे यहां पर डालोगे सम्मेट पे किलिक करोगे प्रोस अब यह सारे step complete हो चुके appointment कर रहा है तो प्रोशीड पर किलिक करते हैं अब यहाँ पर application नमबर डेट अब बरत आपको दिख जाएगी यह capture यहाँ पर डालके submit पर किलिक करोगे appointment बुक करने के लिए प्रोशीड बुक पर किलिक करोगे अब calendar में जो भी green date है उनमें से cohesive date आप select कर लिजेगा appointment बुक करने के लिए जैसे 29 का मैं appointment करना चाहता है तो किलिक यहाँ पर कर लेता हूँ अब इस पर right side में आप आओगे तो timing आपको दिख जाएगी कितने बज़े के बीच appointment चाहिए उस circle पर किलिक कर दीजिएगा जैसे मेरे को 10 से 12 बज़े वाला चाहिए तो किलिक यहाँ पर कर देते हैं उसके बाद book slot पर किलिक करते हैं अब आपके अप्रिकेशन से जो मोबाइल लिंक को उटी पूस पर चला गया से कर दीजिएगा अब इस तरीके से appointment receipt आपके समने ओपन होके आ जाएगी इसको आप सेव करना चाहते हैं सेव कर सकते हैं डाउनलोड करना चाहते हैं डाउनलोड कर सकते हैं प्रिंट निकालना आपको लेके जाने होंगे अप्लिकेशन फॉर्म आपको लेके जाने है जो भी डाकमेंट आपने अप्लोड किये हैं वो ओरिजिनल एंड फोटो कापी जैसे के license, current address, proof, medical certificate और जो भी आपने document अप्लोड किया है तो वो ओरिजिनल एंड फोटो कापी तो अपने case में बात कर आपको लेके जाने है तो आधार ओरिजिनल एंड फोटो कापी लेके जानी है जो भी इसके अलावा गर आपने कोई old document प्लोड केया तो ओरिजिनल एंड फोटो कप आपको लेके जानी है पेमेंट रिसिप्ट, appointment रिसिप्ट ये आप लेके जायेगा जिस टेट का appointment है आपक और वहीं अगर आपका लाइसेंस एक साल के अंदर एकस्पायर हुआ है या एक साल के अंदर एकस्पायर होने वाला है तो उस केस में सिर्फ यह डॉक्मेंट आप लेके जाईएगा जिस डेट में अपॉइंटमेंट है आपका अब इसका मैं आपको बता दे तो application form किस तरीके से निकाल सकते हो अपॉइमिन्ट रेसिप्ट किस तरीके से निकाल सकते हूं तो पेक मेंन्ट रॉसेप्ट यहां से निकाल सकते हो फीश पेमेंट पे क्लिक करोगे उसके बाद इहां परकी इप्लिकेशन नमबर देट बिर्त यह अप डाल एच पिरकर करके पैमेंज रसकते अजय से पो आप सकते हैं फाकी कि अदर्स फरे किलिक करकर के पिर्ट अप्लिकेशन वां पर किलिक करो гए है प्लिकेशन नमबर यह Two-girl एट रसकते हैं तुर मोबैल हो सबने हो जाए करोगे तो उसके बाद application form आप निकाल सकते हो medical user पर मेंट निकाल सकते हैं दूसर अतर है कि application form नेका और यह अधर जो भी फॉर्म आपके उनके निकालने का तो application status पर फिक्री करोगे उसके बाद application number डालोगे यह क्या चैप डालके submit पे click करोगे application login हो के आ जाएगी इस पेज पर right side वाओगे तो यहां से application form आप निकाल सकते हैं medical certificate format निकालना चाहते हैं यहां से आप निकाल सकते हैं जिस date में appointment आपको उस date में document को verify करा दीजेगा जैसे document आप सकस्पुल verify करा दे तो तो application status पे click करकर detail डालके proceed करोगे application login हो के आजाएगी page पर नीचे के तरह पाऊगे तो इस status आपको दिख जाएगा क्या आपकी application का current status चल रहा है तो starting में इस कूटने document verification का complete होता है process जैसे वो complete हो जाता है तो application approval में चली जाती है जैसी approval हो जाती है तो license printing में चला जाता है license print होने के बाद dispatch में जाता है जैसे dispatch होता है तो उसी time आपकी mobile पे SMS भी आ जाता है उसके तो आप online चेक कर सकते हो कि आपका driving license कहाँ पर पहुंचा है तो जाता है application status के तुरू आप देखो कि detail डालके तो उसमें भी आपको दिख जाएगा जैसे आप speedpost tracker नमबर लग जाएगा तो उसके तो online status देख सकते हो कि आपका license कहाँ पर पहुंचा है तो यह पूरी जानकारी है जी पकी license related और भी जानकारी आप देखना चाहते हो तो यहाँ पर आप सर्च कर दीजिएगा license चाहिए learning license और पर्मनेंट ड्राइम लाइसेंस रिइनवल डूप्लिकेट एटर चेंज नेम चेंज और भी काफी license रिइनन अप्लोड करके इनको आप दीख सकते हैं बाकि सोसल स्यीट पर जुड़ना चाहते हैं यहाँ पेज पर नीचे के तरफ आऊ हूं सोसल साइट के लिंक दिये हुए सोसल साइट पर आप जुट सकते हैं प्लेलिस्ट के बात करें तो काफी important categories related video में अप्लोड करके इनको आप चेक कर सकते हैं वाकि अगर आपका कोई doubt कुछ पूछना चाहते तो नीचे comment box में comment कर सकते हैं आज की इस वीडियो के बारे में आपकी क्या रहा है वो भी आप comment आप कर सकते हो और आप हमारी इस वीडिय वीडियों नहीं जाने का देख साथ तब तक लिए पाए टिक केर